और हमारा जी रॉक एश्टीडीपी और थ्री थाउगने जनाब यह हमने एंजी रॉक को भी रंग कर दिया और एंजी रॉक ने जनाब एक अदद यॉर्ल प्रोवाइट कर दिया और वो यॉर्ल हम कहां पर बता देते हैं अपने डायलोग इसके जो हमारा एलेक्सा की स्किल है उसके एंड़ पॉइंट पर हम वो बाट डिफाइन कर दो आज चल जाए वाई चाहिए और यहां पर यहां पर जो यॉर्ल लगाव अब ही मैं डाल देता हूं इसमें ताजा तरीन यॉर्ल है और इसको मैं सेव कर देता हूं और सम टाइम इसको बिल्ड करना पड़ता है उसके बगएर एफेक्ट नहीं आता तो मैं एहत्यातन उसको बिल्ड भी कर देता हूं अब हम वापस उस डॉक्यूमेंट में आ जाते हैं जिस डॉक्यूमेंट को लास्ट टाइम स्टेडी कर रहे हैं और इसके अंदर हमने एक चीज़ छोटी सी चीज़ है वह मिस्स कर दीदी इसकी वेज़े से इमेल गुर्ण नहीं करबाएं अच्छा वह क्या चीज़ थी वह चीज़ यह थी कि इनोंने कि इनों ने ये तो पतायाँ कि ये एंड पॉंट है ये वाला और व्लूपायूंट और सबकुंच आध इनों ने उससे थोड़ा वासा पहले यह बिपताया है कि जो आपका हो और यह चैज लगा है कि जो यह जीज लगानी जब आपको नाम मिलेगा सिर्फ एंड-point पर नहीं तो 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 चार चीज़े हैं तो चार चीज़े हैं तो चीज़ों को कॉंपैक्ट करता हूं ताकि सारा कुछ नजर आया चार इसके अंदर मेरे पास फंक्शन्स हैं चारों को में क्या कर देता हूं मिनिमाइस कर देता हूं ताकि कोड को समझने में असानी हो अच्छा जी अभी तक जो हमने कोड लिखा इसमें क्या क्या कुछ मौझूद है एक दफ़ हम ओवर्वियू करते हैं और वहीं से हम आगे बढ़ते हैं और हम इमेल करने की कोशिश करते हैं सबसे पहले इस एक सरवर जिसके साथ हमने किया हुआ है अपने अपने पॉइंट को उन्हें ने डॉकिमेंट में जो तरीथा बताया था उस तरीथे से हमने एक्सप्रेस के अंदर उसको करेक्ट कर लिए लाउन्च रिक्वेस्ट के आती है अच्छा यह रख है लाउन्च रिक्वेस्ट जब भी कोई होंगे करता है तो यहाँ पर डेटा जाए के सेय fourth यहां सुछ का नाम कि कौनवसी स्किल है अब सकत i तो बारबर महां पर बनते होंगे जाएगे तो मैं रोबो मॉंगो के इंदर जाकर दे सकता हूँ किसमें इस वक्त क्या मौझू है क्लास डीबी कनेक्शन मैं इसको क्लास है हमारी उसी का डेटाबेस हमने बनाया है उसी में स्टूर करते हूं अलग से मैंने इसके लिए को डेटाबेस नहीं बगाए चैड़ डीबी कलेक्शन यूजज अब मैंने यूजज कुछ ऐसे खोला जी धोस्ति और यह मेरे पांझ बारा रेकोर्ट है धूरी रिकॉर्ण वह कब के हैं आ जब ही वेटी तीन तारिक को इसका लास्ट रेकॉर्ड आ रहे तो यह बारा रेकॉर्ड इसके अंदर टोटल मौन इसके नाम हर आए सेलानी क्लास का नाम के नाम है अब क्यूंक्थ करदी है अब मजीद जो रेकॉर्ड बनेंगे उसमें इसकिल का नाम थोड़से डिफरेंट होगा तो यह इस तरह से आम तोर्व मैं यह चीज लगा देता हूं कि उसको समझ में ना है तो उसका भी एक लेकिन अलग से डेटाबेस में उसका मेंटेन करता हूं तो यह वह तरीखा अच्छा उसके पाद मेरे पास एर्र हैंडलर हो गया वह फॉल वेक कि अगर आपके चैटबॉर्ड को पास समझ नहीं आएगी तो यह एर्र हैंडलर जो इन यह चलिए ठीक है तो इसके पाद लाउ अब और प्लेस करना चाहता है अब और प्लेस करते हैं हमारे पास प्रॉब्लम यह थी कि हम बंदे को आइडेंटिफाई कैसे करेंगी बंदा कौन तो हमने इस चीज को लेकर देखा कि तीन यूनीक आइडेंटिफायर जो है अलेक्सा की स्किल में आपको पहले से मिल रहे ह ठीक है वो कौन-कौन से यूनीक आइडेंटिफायर है यूजर आइडी सेशन आइडी और डिवाइस आडी अब इन तीनों की अलग-अलग प्रॉपर्टीज है वो हमने लास लास में डिसकस किया था कि सेशन आइडी क्या होती है हर सेशन में नहीं जेनरेट होगी है चाहे यूजर आइडी से आप एक्चुल यूजर को ट्रैक नहीं कर सकते हैं वो जस्ट यूनीक आइडेंटिफायर है उससे आप यह पता नहीं लगा सकती यह बंदा है यह दूसरे से अलग है तो मेरी सेम आइडी होगी बट उससे मुझ तक पहुंचा नहीं जा सकते हैं यह प् यूनीक आइडेंटिफायर है जो आप मुक्तलिफ मवापने पर इस्तमाल कर सकते हैं अच्छा एक चौथा यूनीक आइडेंटिफायर है बट वो आपको बाइडेफॉल्ट पहले से नहीं मिल रहा है वो उसको गैट करने के लिए आपको कुछ कंफिग्रेशन करनी पड़ करने उसक्तों चला और चार चीजोंकी पर्मिशन में ले सकता हूँ अच्छा नंबर थ्री इमेल ड्रेस नंबर फोर कस्टमर का फॉन नंबर ठीक है अच्छा ये नंबर फाइव और और बी मजीद नीचे है तो आपको चेक लगाना पड़ेगा कि इसमें एमजॉन पे इस्तमाल हो रहा है कि इस इसके लिए यूजर पेमिंट भी कर सकता है बट यह जो यूजर इडेंटिफायर जो शुरू के चाहर जो जिससे आप यूजर को आइडेंटिफाय कर सकते हैं उसका एड्रस उसका फॉन नबर उसका इमेल और उसका नेम यह फुल नेम जिए घिवन नेम का मतलब होता है जैसे मेरा नाम अगर को पूचे मैं को माई निम इ लोगों ने जो नाम दिया होगा तो वह गिवन नेम के लोगों ने जो नाम दिया होगा है ठीक है भूँए आपके क्लास में भी बहुत सारे जिनको आपने को दूसरे नाम दिये गए तो यहां पर मैंने पर मिशन इबल करों गा कि मेरे फॉन में भी है मैरी डिवास में भी नेमी जब मैं उस सकिल को इनेबल करूंगा तो इनेबल करते हैं वह मुझे कहेगा यह यह परमिशन चाहिए ठीक है यह यह परमिशन चाहिए मिसाल के नौर पर मैंने इसका एकाउंट पर सही कर लिया अलेक्सा वाला सेमे काउंट कर लिया अच्छा मैं अपनी डिवाइस को मिरार करता हो यहां पर मौर गया और मोर जाने के बाथ मैंने का इसकिल्स एंड डेम टो त्रीव फाइफ इअबडल कियो वह सारी स्ट्रोंग यह और अ Kennedy यह जो ड्रॉपडाउन आ रहा है इसको मैंने क्लिक किया तो यहां पर आ रहा है इनेबल ब्लूप्रिंट और डेफ मैंने डेफ पर क्लिक किया क्योंकि डेवलप्मेंट स्केल है पब्लिश नहीं हुए तो आप नोट कीजिए इसके अंदर क्या आगिया मलीक रैस्टरॉण के कि यहां पर ना मैं इसको डिसेबल अगर करता हूं अभी तो इनेबल है मैं इसको डिसेबल करती है अच्छा इसको इनेबल करूंगा यानि पहली दफार जब कस्टमर आएगा तो वह इस तरह को मिलेगा फुल नेम और एड्रेस यह दो चीज़े कह रहा है कि इसकी इसकी इ मैं यहां से चेक हटा सकता हूं लेकिन अभी मैं हटाता लिए होगी मैं इसको लवा देता हूं से लगा दिया तो आप इसके इसमें जगा पर लिखा और यह आ रहाता है कि दोनों पर्मिशन मिल गई बट वो सेटिंग में आता है आप देख भी सकते हैं जाके चेक कर सकते हैं यह तो यह यूजर के पास जो है आपका जो एंड यूजर होगा उसके पास यह तरीखा मौजूद है कि वह परमिशन आप अच्छा तो यह यूजर के लिए जरूरी होगा जब तक यूजर इनेबल नहीं करेंगा आपको वो चीज़ें नहीं मिल रही होगी तो यह पास समाज आ गई कि अब आजाते हैं अपने कोड में अच्छा मेरे केस में मैंने यह देखा मैंने यहां पर कफिगर भी कर दिया और यूजर को एकसे ने से दोनों पर हूँ तो थो यह मैंने एक्सेस भी देदिया तो अब मुझे मिल जाना चाहिए अब मैं आता हूं वापस मैं बिल्ट पर थो दिवाइस आएडी वाले को एंड को एंड मैं दीडू आप click यहां पर मैंने एक्सेस टोकन को गैट कर लिया अच्छा एक्सेस टोकन ना रिक्वेस्ट एंवलप के अंदर ही आ रहा होता है जैसा यहां लास टाइम को ब्यूटी फाय करके देखा था तप कि जो रिक्वेस्ट एंवलाब है यानि के अलेकसा ने जो रिकवेस्ट भेजी ए मेरे पास उसमें इच्वेश्ट टोकन होता है यहां पर लाइबरेरी यह यहां पर तोकन को सी वाली यह हमें एक फेसिलिटी एटी हम और उसमें एन्वलब हम पास करें तो इस एन्वलब में से जहां पर भी होगा यह निकाल के आपको पर आसानी के लिए तो मैंने इसको इस्तमाल किया है जरूरी नहीं था कि मैं इसको इसके बगार भी मुझे मिल जाती वह चीज अच्छा मैंने एक वैरियेबल में इसको स्ट के लॉक्त होते हैं वह सर्वर रूम में बैठावा जो एंपलॉई होता है उस और गिनाजिशन पर देख सकता है तो इस तरह कि चीज आम तोर पे वल्लरेबल समझी जाती है अगर आप कॉंसोल पर प्रपस के लिए ने करवाया है प्रोडक्शन में आप इसको कॉमेंट करक अच्छा उसके बाद मैंने क्या किया मैंने एक्जियॉस के जरीए एक रिक्वेस्ट की इस पॉइंट में कल मिस्टेक कर रहा था जिसकी वजह से मुझे नई रिस्पॉंस आ रहा था मैं जस्क इतना यूरल लिख रहा था बैट और डॉक्यमेंट में नीचे देखा तो उन कि तोकन करके यह बैएक्सेस टोकन निyasब पास देए यह चीज बी बताई अपने डॉक्यमेंट में अगर वापस डॉक्यमेंट में जाता हूं तो यहां पिहन nouveaux मैं किया हुआ है कि कि यहां पर मैं मैंशन किया वा है कि आपको यह टोकन मिलेगा इस तरह से अप आपको करना कि आपको यह काम करना सिर्फ काम नहीं करें और फिर बेजेंगे तो कैसे करेंगे आप हैडर में करेंगे और फिर बैरर इस पेस टोकन ठीक यह नो नहीं आप बता आप जिसमें से एक तरीख है इसको हम कहते हैं या और या इसको बेसिक ऑफराइजेशन भी है हाँ बहुत जमाने से बनावा चला आरा तो यह तरह है लेकिन यह टोकन का पार्ट जो टोकन है ना यह उसका पार्ट मतलब टोकन एक तो उन्होंने भेज दिया पर टोकन से पहले बेरर आपको लगाना पड़ेगा अधर वाइस तो डॉक्यमेंटेशन पर संटाइंग चीजा बताई जाती है ना वह मेक सेंस नहीं होती लेकिन वह कह रहे ह थंदर क्लाइंट में आप जाके जब ऑथराइजेशन देखेंगे ना तो यह एक है नो और एक है बेसिक और इस पर यूजर नेम पासवर्ड भी देके बेश सकते हैं एक बेरर टोकन और एक है और टूपॉइंट जीडो यह मोटे मोटे ऑथेंडिकेशन के आपको दिया ज लगा है क्यों कि यह थंडर क्लाइंट ना मेरे बहाफ पर यह काम करें बैग्राउंड है तो फिर मुझे ऑथराइजेशन और बेर स्पेस्टोकन ऐसे वेटना हूँ अगर मैं मैंनुवली भीज़ोंगा तो जैसे इन्होंने बताया था डॉक्युमेंट में वैसे मैंने इस करने के बाद जो उसका रिस्पॉंस आया था अच्छा एक बाद करने वाली है यह वेट करके ही लगेगा क्योंकि इसका बिहेवियर जो है लेंडा फंक्शन वाला ही है वह एडॉप्टर जो आपका जो एक्स्प्रेस है ना उसके अंदर लेंडा फंक्शन वाली चीज को ल यहां पर काम नहीं कर रहा है यहां पर यहां पर रिक्वेस्ट की और रिस्पॉंस के अंदर इसका रिस्पॉंस आगया मैंने रिस्पॉंस डॉर्ट डेटा इमेल इस रिक्वेस्ट का रिस्पॉंस आ रहा है ना वह एक इस्ट्रिंग रिस्पॉंस वह कोई औबजेक्ट वगरा यह सब कुछ भी निभी और कोई और इस तरहीं चीज नहीं तो एक्जिए अंदर डेटा होता है जो बॉल्डी होती है रिस्पॉंस की वह कैसे मिलती है मुझे रिस्पॉंस बॉर्ट डेटा गर्के मिलती है और मैंने बॉडी को यह वार्यबल में पॉसके बाद मैंने कहा कि अगर email नहीं है कि अगर email नहीं है क्योंकि Alexa ने इन्हों अपने documentation में लिखा है कि sometime ऐसा भी हो सकता है कि बंदे ने email email होई न हमारे record कुछ दफ़ा में ऐसा हो सकता है अच्छा मैंने इसको reproduce करने की कोशिश की कि मैं Alexa पर sign in कर जो बगार email गए लेकिन वह हुआ नहीं मुझसे बट Alexa अपनी documentation में यह बात कह रहा है कि email जो है ना वो sometime ऐसा होगा कि हमारे record में किसी का email ना हो वो बगार email भी चल रहा हो हमारे साथ मतब login वह बंदा बट उसका email ना हो हो सकता है phone number से login हो तो कह रहा है यह जो चारों information है ना चारों में यह possibility है कि आप सर्च करें बंदा login भी हो लेकिन वह आपको मिले ना access भी बंदे ने दिया वह लेकिन वह ही नहीं हमारे record आपको नहीं मिले जाए तो हम क्या गएंगे कि लुक्स लाइक यू डॉन्ट हैव एन इमेल आपके पास email ही नहीं हम रीडी नहीं कर पाएं तो इस केस में उसको हैंडल कर सकते हैं अच्छा अधर्वाइस एक तो इफ नॉट इमेल में यह मने कह दिया अधर्वाइस फिर हम क्या करेंगे हम कहेंगे भाई यूर इमेल हम बंदे को उसका email अच्छा अब आप नोट कीजिएगा यह email को गैट करने वाला जो काम है नहीं पूरा काम यह मैंने ट्राइए के ब्लॉक में किया यह मैंने क्या किया राइक के ब्लॉक में किया जब हम एसिंग वाली रिक्वेस्ट करते हैं तो उसमें error को कैच करने का त प्राइए के ब्लॉक में लिखूंगे अच्छा और अगर उस प्राइए के ब्लॉक में किसी भी खिसम का कोई error आता है तो मेरा कोड कहां पर फॉल होगा तो कैच के अंदर क्या मैंने चेक किया मैंने कहा भाई error का जो response है अगर वो 403 है अच्छा इन्होंने अपनी documentation में यह सीधा सीधा वाले करके देखते हैं फिर हम 403 वाला पहले हम इमेल गट करते हैं सेफ किया मैंने इसको और सेफ करके आता हूं मैं यह आपर और मैं कहता हूं भाई आस्क मलीक रेस्टरांट टू शो माई इमेल यह मैंने कह दिया इसको कि अभी सब कुछ रोग के पर्मिशन वगरा मिली विए तो इसको इमेल बता देना चाहिए मैं भी इसको रीफ्रेश कर लोगा रीफ्रेश कर लें तो टेस्टिंग पेज़ कुछ कुछ को सेफ करने के बादे रीफ्रेश निए अच्छा मैंने दुबारा से लिख्खा है कि आस्क मलीक रेस्टरॉन तो शो मी माई इमेल तो इसने मुझे क्या का योरी मेल इस और आगे मेरा इमेल लिख्खा वागा इस काल करते हैं तो वह रड़ए जैसन रिटरन कर रहे है इसके केस में यह जैसन रेर नहीं कर रहा है इस शिंगल स्टरिंग हाँ इन्हों आया है अपनी को तो है चाहते तो यह अब्जेक्ट भी रिटर्न कर सकते हैं अच्छा आम तोर पर ऑब्जेक्ट की जुरूद हमें है भी नहीं सही मानुवर देखा जाए क्यों कि वैदर एपियाई जैसे हमने कॉल गी अब उसको दस बारा डेटा पॉइंट मुझे देना है अगर मुझे इमेल के जगा नाम गेट करना होगा तो मैं क्या करूंगा इन्होंने वो यूरल ही चेंज कर दूंगा ना यह रहा ना नीचे आतो रहा है कॉंसोल यह रहा नीचे यह कंसोल हुआ वा तो है यह रहा ना यह वह कंसोल यह इसका देटा नीचे आ रहा है। बॉटी यह मैं सिर्फ रोकानौंगाा एक अब्जेक्ट आ जाएगा तो इसको कहते हैं रॉब उसमें वो connection की सारी चीज़ें लेकर रहाएगा तो वह मैं प्रेंट नहीं करवा सकता है हां रिस्पॉंस डेटा की जगा कुछ और है हां वह भी वह रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते यह वह रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते कियोंकि मैंने एक एकाउंट बनाने की कोशिश की थी किसी तरह बंजर बट बना नहीं तो में बी कुछ कंट्री में ऐसा करते हो यह कि मुबाइल फॉन से लाओ किया था और इंडिया वगरा में कि आप मोबाइल फॉन से लॉग-इन कर सकते यह यूएस में अभी तक इन्हों इमेल तो नहीं है फून नमबर है तो उसने का वो मैं लॉग-इन की जगए फून नमबर लिखता हूं और नीचे पासवर्ड लिखता हूं तो मैं बड़ा शॉक्त होगे यह कोई दो-तीन साल पहले की बात है जब यह शुरू-शुरू स्टार्ट हुआता है मैं बड़ा श तो मुझे उस तरह पता चला कि अच्छा नमबर से चल जाता है दूसरे लोगों से कुछा नहीं है हमारे पास क्यों आप्शन ही नहीं है तो उन्होंने यहां के लोगों लिए स्पैसिफिकली वो किया तो में भी कोई खास रीजन ऐसा हो जिसमें वह जब टीवी खरीदते यह इनका टीवी भी है ना बहुत चलता है वो एमजान फायर फायर टीवी अम्हां में भी गैस्ट अकाउंट में भी यह प्रॉब्लम होगा कि गैस्ट अकाउंट में वो ऑथेंटिकेटेटेट अब उसका कोई डेटा नहीं होगा अच्छा जी तो इसको रीप्रोड्यूस करना अगर किसी से हो जा तो बताना कि यह किस तरह होता है रिप्रोड्यूस अच्छा तो अभी तो हमारे सीधे-सीधे केस वाले आइटम चल गया है कि हमने इमेल गैट कर लिया और बंदे को रिटरन कर दिए यह तो सीधा हो गया अब मैं क्या करता हूं मैं दुबारा से अ स्किल्स एंड गेम्ज और उसके बाद मैं कहा है यूर स्किल अभी आपर मुझे डिवैलप्मेंट स्किल दिखनी चाहिए ठीक है जनाब डैव स्किल इनेवर्ड डैव स्किल ठीक है जी मलीक रैस्पॉंड और यहां पर आके मैंने इमेल को मैं डिसेवल कर दोता हूं जहां पर आदे की पर्मिशन मैंने मना गड़ी है अब ने वाए बस्टुच होगे है जो सेटिंग में गया हुआ यह पता से लिए कि क्या हुआ है तो मस्ला ही हड़ हो जाए यह तो पता नहीं चाहिए तो मैंने इमेल की पर्मिशन को यहां से रिमूव कर दिया और सेव कर दिया अब आप नोट कीजिए फुल नेम के तो एक्सेस में ने दिया वे इमेल का एक्सेस में यहां से बंद कर दिया अच्छा और अब मैं क्या करता हूं अब मैं सेम चीज दुबारा से उससे पूछूंगा तो उसको मुझे क्या कहना चाहिए कि पर्मिशन नहीं मिली हुई है मतलब पर्मिशन नहीं मिली हुए तो क्या होना चाहिए यह जो मैंने रिक्वेस्ट किया है इसका जो रिस्पॉंस है वो 403 आना चाहिए उसका रिस् पॉन साने जोगे ठीक है जी सेव करता हूँ और मैं चेक करता हूँ कि क्या मापी ऐसा हो रहा है मैं गया और मैंने सेम चीज से दोबारा से पूची ठीक है जी अब इसने क्या का? अच्छा अब मेरी स्क्रीन वाली डिवाइस है तो उसमें क्या लिखा वा रहा है सांद है मलीक रेस्टरांट नीड यू तो कंसेंट टू पर्मिशन सी अलेक्सा एप फॉर मोर डीटेल्स ठीक है अलेक्सा की एप में आप जाए और मोर डीटेल आपको वहां पर पता चलेगी के हुआ क्या है अच्छा यहां जो आवाज जो आ रही थी वह मेरी मर्जी की आवाज मैं जो चाहूं उसमें लिखके भीज़नों कि नहीं मिलगा अच्छा कोड में देखते हैं क्या किया है मैंने का जनाब अगर यह 403 है रिस्पॉंस तो आप यह स्पीक करो कि I am unable to read your email और कूरा मैंने आक पर्मेशन कार्ड भी लगा कर भएजा यह पर्मेशन कार्ड क्या चीज़ा अगर मैं ना भी भी भीजो मां तुमसला नहीं जरूरी नहीं मेरी लिए भीज़ना ठीक है बट इस कार्ड से क्या होता है कि आपको न उसमें स्क्रीन पर खर भीज़ाता है यह मुबाईल एप मे कि अलेकसा कॉलन कॉलन प्रोफाइल कॉलन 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 इमेल कॉलन कॉलन रीत ठीक है अच्ट है यह डॉक्यूमेंट में इसी पेज में पिशन किया है कि किस इसकिल के लिए क्या चीज प्सक्राइब लग लग लगा तो मैंने उसके अंदर यह इमेल वाला लगा कर भीज़ा है तो अब वहां पे डिस्प्ले होगा ना मेरा रिस्पॉंस तो चला गया उसके साथ कार्ड भी डिस्प्ले होगा उसमें क्या बनावा आ जाएगा एक ऐसा बटन मनावा जाएगा जिसको करूँगा अब आपने तो आपने मोबाईल अब मेरे पास अब मैं आता हूं किस पे यहां पर किसी जगा पर को दिखा रहों गुड़ा कर दो कम्यूंकेशन नौट एक्टिविटी यह पहले सामने ही हार होता था यह पतर नहीं अंदर कर दिया अच्छा यह मुझे कहां से मिला मुझे मोर में जाकर और मुझे एक्टिविटी के अंदर यह चीज नजा आती है अब यहां पर बार बार यह प्रिंट होगा है लास टाइम इसको टेस्टिंग कर रहा था घर पर बैठ तक हो नहीं पर नहीं आएगा वह कहरा है लक्सा की एप को जाकर चेक पर अक्टिविटी में वी मैंने को सेटिंग चलिए इसकी वासी अंदर को लगया बट यह बाहर ही ह पर उसके लावा भी एक जगह ना जहां पर क्या है अलेक्सा डॉट अमजोन डॉट कॉम यह भी एप की रिप्लेस्मेंट है अगर किसी के बस मुबाइल नहीं है तो वह अलेक्सा को इससे कंफिगर करेगा और इसी पर मैनेज करेगा इसमें यह सामने आ रहा हूं पर नोट अब इसके उपर मैं क्लिक करता हूं इसके उपर मैं क्या करता हूं क्लिक करता हूं अपडेट पर्मिशन तो तो यह पर्मिशन कार्ड अगर मैं यह ना भीजू तो यह क्लिक वाला काम नहीं होगा अधर्वाइस मेरी स्किल को कोई फर्क नहीं पड़ेगा अच्छा शुरू मैं कुछ लोगों को जब पढ़ते हैं कि वह पर्मिशन कार्ड भेज रहा तो उनको ऐसा लगता है कि नहीं है आप सैटिंग के अंदर जाके ही कोई है हां बट ऐसा नहीं है इसक्रीन वाले पर इसक्रीन पर यह रिजल्ट है जो मैंने लिख कर भीजा है वहां से इन्होंने अपना टेक्स लिखा हुए मलीग रेस्टोर्न नीड यू तू कंसेंट टू पर्मिशन इसने कहा है कि कुछ चाहिए कुछ पर्मिशन चाहिए यह मेरी वाली बात नहीं लिखी इसमें तो यह वाला क्या है विट आस्क फॉर पर्मिशन कार्ड कॉंटेंट कार्ड यह इसका नाम है यह हमें कहां से मिला यह हमें लाइब्ररी नहीं होती तो मैं अगर बेशता है यह इसकी जगह पे बैट्गराउंड मे बनाकर 설 अगर हम लाइब्रेरी इस्तामाल ना कर रहे होते हैं तो हम इस तरह से रहे होते हैं तो हमने ये इमेल को गैट करना सीख लिया कि इमेल इस तरह से गैट होता है अच्छा अब हम बनाते हैं प्लेस ऑर्डर सबको ये चीज़ समझ आगे इमेल गैट करने वाले जो आइटम है ये बना लोगे अभी अगर टास्क के तौर पर अभी नूट हो बना लोगे घर से नहीं अभी बना लोगे ये पोल्ट पुश हुआ है पहले से कली पुश कर दिय इतना बड़ा तो नहीं है ये पोल्ट आप हम दो दो दर्फ़ा कॉल करेंगे ना इप आई करना पड़ेगा अगर मैं पर्मिशन और इमेल की पर्मिशन सेफ पर्मिशन ठीक है सेफ पर्मिशन हो गया अब मैं देखता हूं मैंने असल में भी क्या किया है आपके कहने पर इसमें प्रोफाइल पर डॉट नेम लगावागा और सुरी डॉट इमेल लगावागा तो मैं वह दो देखते हैं आपके वो तीनों चीज प्रोफाइल क्या मुझे देता है अगर सब्सक्राइब करना पड़ेगा लगाना पड़ेगा कोई ऐसा तरीखा नहीं है फिलहाल जिससे वो तीनों चीज़े एक साथी गैट की जा सकते हैं अच्छा आप सर्च कीजिएगा में भी आपको कोई ऐसा तरीखा मिले नहीं यह मैंने को मैंने यह कईता है कि service.data जो आता है इसके इंदर रिस्पॉंस की बाली आठी एकर मैं सिर्फ रिस्पॉंस को प्रिंट कर वा कर आता हूँ अच्छा बल्के जल्दी से हम गूगल करते हैं इसको गेट नेम इमेल एट वन्स अलेक्सा कॉंटेक्ट एपी आई सही है चेक करते हैं इस तरह कोई क्वेस्टन की सी ने पूछावा नहीं है इसका नाम किया है अलेक्सा स्किल किट कस्टमर प्रोफाइल एपी आई से तीन चीज़ों के इलावा भी कई सारी चीज़ें हो सकते हैं लेकिन अलेक्सा के अंदर यह तीन चीज़ें आपको से पढ़ाएं चैनल, आई सब्सक्राइब करने वाली कौन चीज़ यहां पर शोह नहीं होरी ठीक है तो हम उसको तीनों को मैंने कहा जनाब के प्रॉमिस.all क्या करता है एरे इंपुट लेता है प्रॉमिस.all क्या करता है एरे इंपुट लेता है अच्छा मैं नेम पर देख लेता हूं नेम साथ में गैट कर लेता है यह नेम का है प्रॉमिस.all के जरीए करना हूं काम यह होता है कि दो-तीन जो एक साथ लगाता है और इसको रिस्पॉंस कैसे करूंगा मैं कहूंगा रिस्पॉंस एरे का इंडेक्स जीरो डॉट डेटा और इसमें मुझे क्या मिला पर पहले वाले पर email मिला वन डॉट डेटा इस पर नेम मिलेगा मुझे सही है तू मैं रिस्पॉंस के अंदर नेम भी शामिल करता हूं कि मैंने का नाम भी बोलू न उस बंदेगा आपका नाम यह और आपका email यह कि मैंने का डियर दियर इन जमाम यूर इमेल इस ऐसे करके मैं इसका रिस्पॉंस होना नहीं सही बिल्कुल यह अच्छा तो मैंने इसमें दो चीज़ें आप इसमें तीन चार पांच छे जितनी रिक्वेस्टे लाएंगा नहीं तीनों को फेल करते हैं अगर कोई एक भी फेल होगी ना यह तीनों को फेल करते हैं आफ कोई एक पीस में से खाल हो गई ना तो यह तीनों को फेल करतेगा यह तरफ के चैम्ड़ों की अथया रिस्पॉंस नीजह अलगी यह तो तो टाइम जादा लगे यह टाइम बचा देता है कि यह टाइम बचा देता है तो जा रहे हो कितने बजिए हैं तो कहीं जाना है चलो पिर चलें अच्छा जी तो अब बिस्मिल्ला पढ़िके जर्व को चला कर देखते हैं अच्छा वई जाराइं इसको चलाने से पहले बिस्मिल्ला पढ़ना पढ़ता है अब अबना यह सई तरकी ले लेता है देगा लेली इसना पड़लत रिस्टेक आप्रमीस सब्सक्राइब decis Rule capital P से होते है प्रॉम इर इन्जमाम मालीग, यह एमेल इस मालिकसिंचर इमयल.com दिएर इंजमाम मॉलीक यूर इमेल इस मालकसिंजर एक जीमेल डाट कॉम अच्छा तो हमने कह किया दो देटा हमने एक साथ गैट कर लिया अगर आप चाहते हैं अच्छा कोई एक आगया है उसका लेया और रिस्पॉंस बाकी का मतला तो यह जावा स्क्रिप्ट के इंदर मुक्तलिफ लाइब्रेरी जिसके जरीए आप यह सारी चीज़ें कर सकते हैं लेकिन यह मुस्क बेसिक केस जो है कि यहां पर हैंडल कर लिए अच्छा वाई आप हमें बनाना है और प्लेस और अब प्लेस और का इंटेंट जल्दी से हम बना लेकिन टाइम बचा है मारे पर 15 मैंट अभी अच्छा जी तो मैंने क्या किया उसी इमेल वाले इंटेंट को कॉपी कर लिए इमेल इंटे इसको मुझे नीचे आड़ करने के बाद अब मुझे जाके एक अदद इंटेंट बनाना पड़ेगा अपने इंट्रेक्शन मॉडल के अंदर मैं यहां पर उसका नाम भी लिख देता हूं मैं कहता हूं प्लेस और इंटेंट का नाम होगा प्लेस ओडर तो मैं जनाब जाता हूं और इसको इस तरफ करके लगए मैं गया इंट्रेक्शन मॉडल और निव इंटेंट में मैंने कहा कि भाई प्लेस ओडर इसका नाम होगा अगर कोई कहता है प्लेस ओडर तो हीट होना चाहिए और बताओ इसका मतलब भी ओडर देना चाहरा है अच्छा नहीं हंगरी में तो मैन्यू बताएगा और बताओ टेक माई ओडर के साथ नोट माई ओडर भी हो सकता है अब यह तो हो गई वह वाली अट्रेंस जिसमें बंदें ने श्रॉट्ट नहीं दिया है यह वह वाला हो गया जिसमें बंदें ने श्रॉट्ट नहीं दिया है अब मुझे एक अट्रेंस लिखनी है स्लॉट के साथ एक नहीं मतलब जितनी चार पांच लिख सब्सक्राइब मैंने करके गीव मी गोला कबाब की जगह पे एक्च्वली होगा क्या नहीं वो डोला मेंने हटा दिया ना डोला असलों में लिखेंगे निए महां लिखेंगे फूड और क्या था बरिया ट्रेंस का नाव स्लॉट्स मेरे का चलेगा वहीं डिशिस था उसका नाव ठीक है बट डिशे निया शोग कर नहीं हो रहा है अब यहां पर मैं आगे लिख सकता हूं गिव में डिश ऐसे करके बोल सकता है होई सही है और क्या बोल सकता है आई वांट और डिश का नाम यह हो गया आई वांट गोला कपाब अच्छा एक तो उझे चाहिए डिश का नाम इसमें और क्या क्या चाहिए कितनी चाहिए मसाला ज्यादा की सही है बात यह ब्लीकुल सही है के स्पाइस ज्यादा चाहिए यह कोई चीज आप नहीं खाते हैं किसी चीस से अरजी है तो यह आप शेफ के नोट्स में लिख जाता है जैसे वह कंप्लीट होता है उसको भाड़ता है वह बटन ड्रेस करता है तो उसके दूसरा प्रेंट हो जाता है अग्ला जोब्यों अच्छा जी आई वांड गुला कबाब गीव मी बोला कबाब यह हो गया और क्या जिस सही है मैं कॉंटीडी कि भाई कितना इस नहीं बिर्यानी बट कितना वन प्लेट टू प्लेट थी प्लेट अब यह मैं एस्यूंगर लेता है प्लेट हमारे दो प्लेट भी दो तरह है हमारे प्लेट भी दो तीन तरह की और मजीद वैरियेशन से बट कीप इट सिंपल जो मिनिममम वायबल जो चीज है मिनिममम जो चीज हमें रिक्वाइड है ही है हम एस यूंगर लेते एक ही तरह की प्लेट है बट हमें क्या चाहिए इसको क्या हुआ हुआ है तो उसके है क्यों टीवागत है क्यों टीवागत है क्यों अच्छा क्या होगा इसका वह टाइप नंबर इस तरह की कोई चीज नहीं है तो मैं नंबर ही लेना पड़ेंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा सर्वर पे इस चीज़ को भी हैंडल देबना पड़ेगा कि अगर कोई पॉइंट वाले नंबर देता है तो पॉइंट को इग्नोर गया उसको इंटीजर में करणा तो हम वो चीज़ भी इसमें खयाल रखनी पड़ेगी अच्छा अब मैंने क अगरिया कहा के आई वांट वन लेट और चिकन ब्रिया डिश का ना है सही है इस तरह है अच्छा बढाओ अग्राओ और क्या ट्रेंस्ट दो तो तीन तो देदे ना हर की एक संगल स्लॉट की मैंने दो दे दिये अब डबल स्लॉट की विजिए दो तो देनी पड़े गी कम से कम पांच रेकमेंडेड होता है थ्री से फाइव अगर आप लिखते हैं तो रेकमेंडेड है बड़ आपी सिर्फ एक लिखते हैं इससे सही काम नहीं करें गिव मी वन और शामी कबाब डाइरेक्ट डिश्ट यह मैं एक देदिया यह हम एक्सपेक्टेशन कर रहें कि यूजर हम सही बोलेगा इन में सो कोई भी बात यूजर बोलेगा इसको करने के और यहां पर यहां पर यहां पर इसको अच्छा वाइद अवे इसको करने के और और भी मुख्तलिस तरीपे हो सकते हैं ऐसा नहीं है कि यह एक सिंगल तरीका हो सम्टाइम आप ऐसा भी कर सकते हैं कि शो मैन्यू और और को आप सेम इंटेंट में हिट कर रहे हैं उसी इंटेंट में मजीद अगर वहां पर भी कर सकता था नहीं वह मैं शो मैं में भी कर सकता था ना वो तीन चार पाच स्लॉट जितने चाहूं ले सकता हूं माना तोड़ी करेंगें कि मैं बतलब कहने का मसलिये मैं जिस तरीके से कर रहा हूं यह एक वाहित तरीका नहीं है कि इसको मजीद दूसरे तरीकों सभी सोचा जा सकता है मुक्बलिफ तरीके से इसको किया जा सकता है इनका सवाल में इनका सवाल यह है कि भाई बंदे ने का ना प्लेस ऑडर बंदे ने क्या प्लेस ऑड़र तो intent हिट हो गया git उगया तो अब मुझसे क्या चाहिए डिश का नाम पोलेखा फिर अलेक्स इसका इसेश फिर बिर्यानी में पूरी बात बोलदे तो वो इसको संजगा समझता चाहिए उसको सिंगल बॉले तो सिंगल सिंगल चलेगा हम असल में यह जो दोनों केसे ना कि बंदा डायरेक्ली एक ही जुम्ले में पूरी बात क्या दे हमें उसके लिए तयार रहना है अगर बंदा एक-एक करके बाद बोले बोले बिर्यानी एक-एक करके भी चले तो भी हमें उसके लिए रहना है अगर सिंगल जूले वे बोल दे तो भी हमें उसके लिए रैडिया इसी वजह से इसने शुरू के चैप्टर्स में यह बाठ डिसकस की थी कि आपको जब अट्रेंस बनानी है तो वो कैसे बनानी है अट्रेंस तीन जैसे इस केस में बगएर किसी स्लॉट के भी अट्रेंस मौझूद है उससे भी हिट होगा लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं यूजर को मजबूर कर रहा हूं कि जुमले में पूरी बात के जुमला एक ही जुमले में पूरी बात के वह यूजर पे डिपेंड करता है कि वह कैसे बहुत है अच्छा और इन सब चीजों के करने के पावजूर भी हो सकता है यूजर कुछ ऐसे अंदाज में गए ना इसको समझ में ना है वह फिर ट्रेनिंग दो प्रॉसस है कि एक महीने बाद ना हम चेक करते हैं कि अच्छा कौन-कौन सी ऐसी बात है यूजर को समझ नहीं आई पिर हम उसको अलग से हैंडल कर रहे होते हैं करते हैं या कुछ भी कोई ना कोई सॉलुशन करते हैं वाली बात है अभी रिक्वाइट करें के ना नीचे अभी हम बताएंगे उसको कि अगर डिश नहीं दी तो क्या पूछ वह बताएंगे अभी बताया नहीं अगर अच्छा जी दोस्त आप क्या पूछ रहें मैंने कहा कि बर्यानी चाहिए होगे यह ऑप्शनल भी हम कर सकता है यह बल्गे अभी कर देते हैं इस पैशलेटी बोलता है देखो वह मैन्यू मेरा आपके मैन्यू में जो शो मैन्यू वाला इटा ना उसके अंदर अभी हमने यह कैटेगरीज नहीं रखी अभी हमने सिंपल पांच देशस रखी हैं वह उसमें बना रहा हैं लेकिन आम दोर पर होता ही है कि हम क्या करते हैं तीन जगों पर डिवाइट करते हैं ब्रेकफास्ट लंच और डिनर तो इसी तरह हम पूछ सकते हैं वाट दूई तो हम उन पांच में से जो जो ब्रेकफास्ट में लाए करती हैं वो निकाल के दिखा देंगे कि हम कर सकता है सिंपल चीज़ें ठीक है मिसाल के दूब पूरी मेरी स्पेशलिटी या जब वो बंदा यह बुचेगा कि वाट डू यू है विन यूर इस पैशलिटी या वाट इस यूर इस पैशलिटी तो मैं वह वाली डिश उसको बता गूँ अब प्लेस और वे के अंदर ना बंदर डिश का नाम ले यह शुरू में हमने डिसाइड कर लिए कि प्लेस और मे बना लेंगे हम देख लेंगे के यार वाट इस इन यूर स्पैशलिटी तो हम उसमें से एक उसमें से डिश उठागे रिटर्ण करते हैं अच्छा जी तो हमने यह बता दिया नोट और और फॉर वन प्लेट बलके वन और चिकन ब्रिया ठीक है वन और चिकन ब्रिया तो मैंने तीन दे दिये इसके लिए भी ठीक है काफी बहतर सिचुएशन हो चुकी है अभी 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 आ रहा हूं मैं भी आ रहा हूं अच्छा डिश अगर वो बंदा ना पता है तो उसको क्या बोला जाएं कि भी डिश तुमने नहीं बताई मैंने का एड़िट डायलॉग्स अच्छों इस दिस लॉट रिक्वाइड टू फुल्फिल दा इंटेंट क्या यह वह वह रिक्वाइड है इंटेंट को फुल्फिल करने के लिए मैंने का हाँ यह लॉट तो भाइद है ठीक है इसने का भाई अगर बंदा जो नहीं प्लीज तेल मी दा नेम आफ डिश सही है रिच डिश यह मैंने यहां पर लगा दिया तो बड़ अब यह विए वे लेकित करें अच्छा बड़ क्या मुझे ऐसा करना चाहिए यह सवाल है क्या मुझे ऐसा करना चाहिए तो जब तक यूजर वो चीज प्रोवाइट नी करेगा ना मेरा वह फुल्फिल्मेंट पर हिट नहीं होगा वह यहीं पर भूमाता रहता है क्या मुझे करना चाहिए रिक्वाइड देखो दुबारा से बता रहा हूं बंदा आया इसके लोपन की उसने उसको हमने वैलकम किया अब उसने वह लावाई शो मैनियो मैने मैनियो बता दिया वह इंटेंट खतम हो अब उसने मैनियों से किसी एक डिश का नाम लिया या उ पढ़ा है था पढ़के भूलिया हो बढ़ उसने डिश का नाम नहीं लिए प्लेस और यह प्लीस नोट माई आउडर कहा दिया उसने अब उससे मैं पहली दफा में तो चलो यह मैं सवाल कर सकता हूं कि विच डिश या प्लीस टेल में डिश नेम लेकिन अगर वो कह रहे है उसके मैं सको तरीका तो ने पीच्छे जानेगा है तरीका है तरीकह पर पीच्से जागे डिश का नाम देखें है। आप आब इसी तरह में लाना चाह रहा हूं पॉश गएक के अब उसके पस दो तरीक यह तरीका यह हो कि उससे सवाल कि दौरान ही उसको बता दूं कि गोला तवाव और चिगन लिया तो सवाल में डिश का नाम में शामिल रखों अच्छा डिश का नाम मुझे यहां तो पता चलेगा नहीं क्योंकि वह तो डेटाबेस से आ रहे हैं अभी तो आपको उसके लिए स्लॉट पर जाना जरूरी है दूसरा काम यह कर सकता है यूजर महां पर कि वह शू मैनिऊ दूबारा बोलने यह इंट हो सको मैनिट बीकाइड और तो अब मुझे यहां पर क्या करना पढ़ेगा इसके साथ दो काम में कर सकता हूं एक तो यह करने पर क्या हो इसके बगैर ही सर्वर प्र नहीं पर चल नाम बोलो उस सूरत में डिश का नाम भी उसक्वेस्चन में डाल सकता हूं कोई रैंडम ली कोई एक डिश का नाम उठा दिया मैंने का यू मैं से बिल चिकन बिर्यानी यू कैंसर बोला कपाव वाट इस यू डिश नेम या विच डिश वुड़ यू लाइक टू है यू कैं यहां पर लगाओं कि प्लीज टैल में डिश नेम और उसके बाद क्या कहूं यू कैन आस्क मी तूशो मैनियू तो इसके अंदर वो काम तो कर नहीं सकते हैं इसमें क्या करते हैं कदम कदम पे अपने यूजर को आप करते हैं कि इस पॉइंट्ट kia कर सकते हैं अझा क्या कर सकते हैं चया क्यार तो इस तरह में डिसकवर करवाना है क्योंकि वैसे तो आप्वियस बात है कि और गरने के लिए बंदा यही बोलेगा प्लेस ओडर यह नोट माई ओडर बट उसको बताना भी ज़रूरी उसको गाइड करना भी ज़रूरी है क्योंकि यह नई टेकनोलोजी है किस वज़े से जी वाई विच डिश वुड यू लाइक तो हैव तोड़े सब्सक्राइब आप जब यूजर जवाब दे तो कैसे देगा वो कहेगा आई विड लाइक तो है टिश से ली गीव मी टिश गेव में चेकन मिर्यानी से और क्या बोल सकता है मैं सामने से पूछ रहा हूं पंदे से कि विच डिश वुड यू लाइक तो है या वट वूड वूड यू लाइक तो है अच्छा स्लॉट कंफर्मेशन क्या होती है कि जब ये बात बोल दे तो अलेक्सा उससे रिपीट करता है कि बंदा यस बोलेगा तो आगे बढ़ता है लेकिन इस केस में हुझे इसकी जोरत नहीं है यह वो अजय प्रिडिकल मामलश होता है तो हम यह सहरे स्कें मुर्ण स्क्राशन कर देता है लाइस की जलौत नहीं है जोर्ट में नहीं करने की कोशिश करता हूं आया जनाब मैं वापस यहां पर अब यह quantity मैंने का एड़िट अब quantity को मैं क्या करता हूं मैं required नहीं करता हूं quantity अगर बंदा बोल देता है कि बढ़ी टू प्लेट चिकन पर यानी तो इसको टू प्लेट करतो अगरवाइस बाइडिफॉल्ट मैं उसको समझता हूं कि वन प्लेट तो यह हम सिंपल साहिक रखते हैं तो इसमें मुझे कुछ भी बताने की जरूत नहीं है यहां को डायलॉग तो यहां सेमक्तल जो और जाू खोग तो जनाब मेरा इंटेंट यहां से क्या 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 मिया अप मैं मेरा इंटेंट जो है वह वह ला यहां से THIS और इसको विल्ड का बटन कोॉइं मीन स्वें चलते हैं अपने तो आँ कि सबसे पहले तो मुझे डिश का नाम चाहिए यह इमेल वगरा गैट करना यह तो आफिर की बात नहीं तो आफिर में अच्छा कैसे गैट करूँ वही जराब मैं परकर नाम बन्द ने बताया है कि याद है वह एक्जेक फोर्ड जो लिखते हैं तो वैल्यू गैट हो जाती है हम आपा दो स्लोर्ट है दोनों की वैल्यू गेट करने है अलेक्सा डॉर्ट गेट स्लॉर्ट वैल्यू ऐसे ही जाना स्वेट स्लॉर्ट वैल्यू नहीं है अच्छा और मैंने चीज़ें निकालने कालके दे सकता है और मैंने इस कह दिया कि कॉंस्टेंट स्लोर्ट वैल्यूज इक्वल्स मेरे पास यह वैल्यूज आ गई कि स्वार्ट वैल्यूस को मैं करता हूँ कॉंसोल भी करवा देता हूँ गलता हूँ अच्छा और क्या करता हूँ इसको टेस्ट कर लेता हूँ किस तरह से दे रहा है जेसन में दे रहा है किस तरह से दे रहा है मैं यहां पर आया और मैंने कहा कि मलीक रेस्टरॉंट टू प्लेस और ठीक है मैं डाइरेट ऐसे भी कह सकता हूं कि एंटर किया मैंने जराब आस्क मलीक रेस्टरॉंट टू प्लेस और इसने मुझे जवाब में कहा कि प्लीज टेल मीदा नेम ऑफ डिश और यू कन आस्क फॉर शो मैन्यू यू कन आस्क मैन्यू फॉर जो भी अच्छा सा इंग्लिश का जुबला है अभी तो मैंने वैसे अच्छा परड़ यह एक से दो दफाए वह तीसरी दफा नों और यह भेज भी देगा बेगाल डिश के नाम तो अच्छा नहीं हो सब्सक्राइब कर निकलता है अच्छा नहीं मैं इसको क्या करेता हूं अच्छा मैं भूल गया वीच के नाम तुम्हें शो मैन्यू लिक द कोल के बाब इंस गबाब विश ओन वोडेंट पर शेफ बाभ बंद तो मुझे सिर्फ बीफ कबाम अब बोलों तो क्या Beetle H यह बना चाहिए मैं होना चाहिए वो इसलिछ नहीं होना चाहिए, मैंने सिर्फ बीफ कबाब यह लिखा एंग' तो मुझे ये भी एट करना चाहिए सिर्फ डिश अगर बोल देना बंदा डिश का नाम तो भी और प्लेस करना चाहरा है ना मतलब बात है अभी बटी ये काम नहीं करेगा कि वह बिल्ड करूंगा जब ही काम करेगा ये बट मैंने लिख दिया है वहापर तो अभी मैं मुझे आइट लीस्ट ये कहना पड़ेगा कि आई वांट और देन मुझे डिश का नाम लिखना पड़ेगा मैंने का भाई आई वांट बीफ के अबी इसके मैंने सेनोनियम में के अबी की बाप भी लगाया है क्योंकि वह वॉइस पर की बाप पकड़ रहा है वाट अबी मैं इसेंपल लिखता हूं आई वांट बीफ कबाब यह सर्वर पर इक्वास गई और चुक्के वहां पर रिस्पॉंस में लिखा है कि मेरा एमेल एडरेस मुझे भीज रहा हूं तो हो आगया अच्छा दिए तो यहां पर मैं आगे देखता हूं कि वह जो वैल्यूस है किस तर कि अब बॉक्त वे टों कर देता हूं बुक तरीके से कर लेते हैं आप यह जैसे हम ने किया तौई बहुत रोते हूं आप था है आप के लिए तो पूरा जैसान आ रहा है बट बुक में जैसे में वैसे इस वजब आक्क्ट को आपकी लिए रेफरेंस के सुर्ण के तौर बीचीज वाजूद है क्या था ना मुश्का झाल झाल यह इस तरह से श्लॉट को यह गैट करता है इस तरह से गया था अच्छा इसने रेक्विस्ट रेक्विस्ट करके उसको निकाला हुए हालागे मैं इसको जो इसके फंक्शन है क्या कहते हैं जो आपके जो हेल्पर फंक्शन से अलेक्षा के उसको भी इस्तमाल कर सकते हैं तो मैं बाराल बुक वाले तरीफों को इस्तमाल कर रहता हूं फिलाल के लिए टिश नेम एक्वल टू क्या था मेरे पास यहां पर नाम इसका डिश सिर्फ डिश तब अच्छा इसके इलावा मेरे पास क्या है क्यू टी वाए कि कॉंटिटी अच्छा और इन दोनों को मैं क्या कर लेता हूं क्योंकि कॉंटिटी में मेरे पास क्या सकता है नंबर जो आ सकता है वो क्वाइंट वाला भी आ सकता है कॉंसोल डॉट लॉट शी के जी में इस नेम और सब्सक्राइब इसको मैं प्रिंट करवा के देखता हूं कि मुझे वो इस तरह से वैल्यू मिल रही है या यह नहीं आई वांट बीफ कबाब मैं इसको दुबारा से कहा है मुझे बीफ कबाब मिल गया है यहां पर उसके लावा कॉंटिटी में मुझे क्या मिला है यहां से सिंपल यह डिश का नाम उठाके डेटाबेस में भीजना है और कॉंटिटी की जगा पे अगर एन एन हो तुम्हां इसको बन अगर एन के लावा कोई नंबर हो तो यह मेरा और काइंड ऑफ प्लेस हो गया अच्छा आपको जो नेक्स क्लास में आप लोग आएंगे तो आपको यह काम ना पूरी फूड ओर्डरिंग अब कंप्लीट करके लाएंगे जिसमें इमेल भी अंदर गैट हो रहा हूँ जिसम अब कंप्लीट करने एक दो छोटी-छोटी बाते और जो अलेक्सा से रेलेटेड है वो करके इंशालला अलेक्सा को आपको खतम करें तो इंशालला फिर मुलाबात रहे हैं आपसे नेक्स लास्त आपको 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 आपको